नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों भाई दूच का पर्व, भाई और भेन के प्रेम का प्रतीक है वास्तो शास्तो के अनुसर हर साल कार्तिक महा के शुकल पक्षकी दित्या तिठी को भाई दूच का पर्व मनाते हैं भाई दूच का पर्व दिवाली से दूसरी तिठी को मनाते हैं ये दिवाली का भाई दूच होता है भाई दूच को यम दित्या भी कहा जाता है इस दिन भाई अपनी बहन के घर जाता है वहाँ पर बहन अपने भाई को आदर सत्कार करती है और तिलक लगाती है उसके बाद भोजन कराकर उसके खुशाली के लिए प्रातना करती है बदले में भाई अपनी बहन को उपहार देते हैं आज की इस वीडियो में जानते हैं कि इस साल कब है भाई दूज भाई दूज को यम दित्या क्यों कहते हैं भाई दूज पर तिलक लगाने का शुब मुरत क्या है और भाई दूज का महत्व क्या है तो चलिए जानते हैं नमबर एक दो हजार तेस में कब है भाई दूज दोस्तो शास्रों के अनुसार इस साल कातिक मा के शुकल पक्ष की दित्या तिथी का पारंब 14 नवंबर दिन मंगलवार को दुपहर 2 बच कर 36 मिनड़ से होगा ये तिथी 15 नवंबर बुद्वार को दुपहर 1 बच कर 47 मिनड़ तक मानने है ऐसे में उद्याय तिथी के अधार पर इस साल भाईदूज का पर 15 नवंबर बुद्वार के दिन मनाया जाएगा हलाकि कुछ जगाओं पर 14 नवंबर को भाईदूज मनाया जाएगा नमबर 2 भाईदूज 2023 तिलक लगाने का शुगमूरत क्या है दोस्तो जो भेने 14 नवंबर को भाईदूज मनाएगी वे दुपहर को 1 बचकर 10 मिनट से लेकर 3 बचकर 19 मिनट के बीच में भाई को तिलक लगा सकती है हलाकि 15 नवंबर को भाईदूज के तिलक लगाने का शुगमूरत सुबह 10 बचकर 40 मिनट से दुपहर 12 बजे तक है नमबर 3 भाईदूज को क्यों कहते हैं यम दित्या दोस्तो भाईदूज को यम दित्या भी कहते हैं पराने कथाओं के अनुसार बृत्यू के देबता यम राज कार्तिक शुकलत दित्या तिथी को पहली बार अपनी बहें यमुना के घर आये थे यमुना ने उनसे कहा था कि सभी भाई अपनी बहें के घर आते हैं और आप कभी नी आते तब यम राज दिवाली के बाद की दूसरी तिथी को यमुना के घर गए थे तब यमुना ने यमराज का सेवा सत्कार किया था उससे यमराज बहुत प्रसंद हुए थे उन्होंने बहन से वद्दान मांगने को कहा इस पर यमुना ने कहा कि जो भी भाई कार्तिक शुक्ल दित्या को अपनी बहन के घर जाए उसे यम का बहन ना हो इस पर यमराज ने कहा कि भाई दूच के दिन जो भी भाई अपनी बहन के घर जाएगा उसे मृत्यू का बहन नहीं होगा भाई दूच का संबंद यमराच से है इसलिए इसे यम दित्या भी कहा जाता है दोस्तों रक्षा बंदन के बाद भाई दूच का पर्व बहन और भाई के लिए होता है धार्मिक मानेताओं के अनुसार इस पर्व को मनाने से भाई को अकाल मृत्यू के बहन से मुक्री मिल जाती है बहन अपने भाई के सुक और समरिदी के लिए कामरा करती है इसलिए भाई दूच का त्योहार मनाया जाता है तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार